हेलो दोस्तों मैं आशे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आप ही के अपने चैनल मिस्टर टेक बॉक्स में जहां आप उन्हें कर पाएंगे लेटेस्ट अपडेट से प्लम आसाने से तो देर खीज़ बात की लेट्स गो दोस्तों फाइनली बहुत देर के बाद एपल ने यहां पर WWDC 2020 इवेंट को कर दिया है ओनलाइन और एपल ने बहुत सारे सॉफ्ट्वेर को यहां पर अपने नए नए लॉंच कर दिया है तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बात कर जालों iOS 14 के बारे में जो आपने देखने को मिल जाएंगे सॉफ्ट्वेर के रिगार्डिंग तो काफी अच्छा इवेंट था यार और इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगा iOS 14 के बार में जो यहां पर iOS 14 का का काफी कमाल के फीचर्स है मैं उसको ही कवर करूंगा जो पहला फीचर यहां पर अच् कई सारे apps होंगे जो आपने सिर्फ one time के लिए यहां पर install किया है मतलब काफी यूज नहीं करते हैं आप बहुत कम यूज करते हैं वह apps के लिए भी यहां पर Apple ने रास्ता निकाल दिया है अगर आपको बारवाद देखे गुस्रा आता है तो इसके लिए काफी अच्छा रा आपरे में category में मिल जाएगे तो यह काफी अच्छा option है इसके अलावा दोस्तों तो दूसरा option यहाँ पर Apple ने नया लाया है वह widgets का widgets तो खेर पहले से थाई बट यह iOS में नया feature यह है कि widgets को आप अपने home screen पे भी add कर पाएंगे जैसके मैं आपको screen पे दिखा रहा हूं आपको जो भी widgets चाहिए आप उसको long press करके drag कर दीजे जिसके ललते हूँ आपके home screen पे आ जाएगा और आप उसको जहां पे भी place करना चा optimize करके मिल जाएंगे जिसके ललते हैं आप अपने widgets को swipe up करते जाएए और change करते जाएए तो काफी अच्छा option है मेरे हिसाप से यह इसका मदलब अगर आपको सुबै को news देखने है तो news वाला widget open कर दीजे अगर आपको weather देखना है तो swipe up करके weather में चले जाएए तो यह भी का उसे मझे comment में बताई है कि आपको यह option कैसा लगा ऐसे में दूस पीडियो third feature है वो काफी मदलब शांदार सा feature है मैं कहूंगा वो है accessibility का feature जिसके चलते हैं आप अगर आइफोन में पीछे double tap करेंगे तो आप जो app आपको open करने है वो आप आसानी से open कर पाएंगे same to same अगर अगर आप triple tap करेंगे तो भी आप अपने कोई से भी app को open कर पाएंगे तो खिर camera इसमें open नहीं होड़ा को कि camera के accessibility यहाँ पर नहीं मिलती double tap और triple tap में अगर मैं UI के बात करूँ तो UI में दो बहुत सारे आप अपग्रेडेशन किये गए है कोई भी app अगर आपके camera को use करता है तो आपको notification panel में एक yellow सी light दिख जाएगी जिसके आपको पता चल जाएगा कि यह app आपके camera को use कर रही है similarly अगर कोई app आपके phone में से microphone को use कर रही है तो open notification panel में आपको green light देखने को मिल जाएगी तो यह काफी अच्छे options है मैं कहूंगा आपको कैसे लगे आप मुझे comment करके जरूर से बताना जिसको आगे बढ़ते हैं और हम बात करते है picture in picture की तो यह भी काफी अच्छा option है यह पहले से हमको android phones में मुझे जहां तक याद है काफी सारे android phones में available है क्या आपके phone में available है अगर आप कोई भी movie या तो कोई भी video को देख रहे हैं और आप उसको देखना चाहते हैं और दूसरा कोई काम भी साथ साथ करना चाहते हैं तो आप home button को just दबा दीजे वो video minimize हो जाएगा और आप साथ ही साथ दूसरा काम भी कर पाएंगे मज़ेदार बात यह है कि अगर आ आपका काम खटम होता है उस video को वापस play कर देजा तो उसको cross करके हटा सकते तो अगले feature की मैं बात करूँ तो है हम सभी की प्यारी दुलारी Siri के बारे में Siri यहाँ पर upgrade हो चुकी है और अगर मैं पिछले iOS की बात करूँ तो इसमें अगर आप Siri को call करते थे तो पूरी screen को वो cover कर देती थी यह iOS में क्या है कि छोटा सा प्यारा सा animation आपको Siri का देखने को मिल जाएगा जिसके रलते के पूरी screen कवर ने होगी जश नीचे middle में आपको यह website open करने के लिए कहा यह आराम से अपनी website जो भी आपने कहा वो open तो कर देगी और अगर आपने इसको weather भी साथ ही साथ पूछ लिया तो weather की जो आपको details है वो एक छोटे से उपर बार में आपको देदेगी यह तो यह काफी अच्छा option है मैं कहूंगा multitasking आप इससे बहु तो आप कोई सा भी अटपटा सा सवाल पूछ लिजे बिल्कुल Google Assistant की जैसे यह आपको जवाब अच्छी तरह के से मिल जाएगा और दोस्तों मैं दूसरे वीचर की बात करूँ यहाँ पर तो है dictation mode dictation mode basically क्या करेगा कि आपके speech को recognize करके वो इसको text में convert कर देगा तो यह काफी accurate सा है यहाँ पर जैसे कि मुझे पदा चला है तो आप इसको भी यहाँ पर use कर सकते हैं अगर आप Siri को को कोई voice message send करने को बोलेंगे तो वो भी वो काफी आसानी से translate कर देगी तो यह भी काफी होते हैं और कॉंसा वर्शन जीश कहलते हैं वो भी मुझे जरूर से बता दिए नीचे comment section में और दोस्तों iOS 14 में आपको language translations का भी काफी अच्छे सा option मिल जाते हैं अगर आपका कोई दोस्त है कोई दूसरी country में रहता है और कोई दूसरी language speaker तो उसके लिए यह काफी अच्छ हो जाता है जैसे ही आप अपने phone को landscape mode में कर देंगे तो दोनों ही एक साथ यहां पर translation हो जाएंगे तो यह काफी अच्छे बात है और दूस्तों Apple ने साथ ही साथ messages में भी बहुत सारे यहां पर अप्ग्रेडेशन किये हैं यह अपडेट में बेसिकली आप अपने कोई भी मैसेज या तो कोई भी यूजर को पिन कर सकते है जिसके लिए वह एकदम टॉप में चला जाएगा और आप जबी भी उससे बात करना चाहे तो वह आपके लिए टॉप में रहेगा तो आपको सारे अप्ग्रेडेशन किये हैं एपल ने जब पहले मिमोजिस का ऑप्शन तो था ही बट उसमें कभी लिमिटेड से आपको स्कीन मिल जा दो थे यह टाइम एपल ने ट्वेंटी टाइम स्मोर स्कीन यहाँ पर आपके लिए अवेलेबल कर दी है और बहुत ज्यादा हैरस् यह बहुत था है यह अपको जाए अपंपटों कि कर दिया है और मैंने आपको ृप्ग्रेडेशन बता है जो कि आच्छे लगें मुझे और मैं अभी आपको स्क्रीन पर शेयर करा हूँ iOS 14 के सारे फीचर्स की हाइलाइट आप इसे अराम से एंजोई कीजिए तो दोस्तों यही था इस वीडियो में अगर आप नए हो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करो और नोटिविक्रेशन बेल को आउन कर दो ताकि हमारी वीडियो की साइब नोटिविक्रेशन आपको मिल जाए जैसे हम वीडियो अपलोड करते हैं और दोस्तों जल्दी से जाओ और लाइक ठोको इस वीडियो को ताकि मुझे पता चल सकते कि आपको यह वीडियो पसंद है यही था इस वीडियो में मैं मैं अप्चक लिए वीडियो में तब तक के लिए स्टे होम, स्टे जेफ और बाबाई